हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से aviationjagat में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम पढ़ने वाले हैं LATERALSTABILITY के बारे में। हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं लॉन्गिट्यूडनल स्टेबिलिटी के बारे में, अगर वीडियो ना देखे हो तो जाकर देख लीजिएगा। अब आज पढ़ेंगे LATERALSTABILITY के बारे में। LATERALSTABILITY क्या है, किसके अराउंड जो है स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है, लेटरल एक्सिस कौन सी एक्सिस है, कौन कौन से फैक्टर डिपेंड करते हैं LATERALSTABILITY पे, सभी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले चैनल पर प्लीज़ सब्सक्राइब करना, सपोर्ट करना aviationjagat का। तो दोस्तों पहले यहाँ पर आपको बताने वाले हैं कि लेटरल एक्सिस है क्या। तो एक एयरक्राफ्ट को विंग के एक टिप से लेकर के दूसरे साइड के विंग के टिप तक की जो डिस्टेंस होती है वो लेटरल एक्सिस कहलाती है। अब जो एक लेटरल होता है, ये जो है LATERALSTABILITY किसके राउंड में स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, तो आप खुद से ही देख सकते हैं कि एक विंग किससे जुड़ा रहता है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, मतलब कि एक फ्यूजलाज से दोस्तों जुड़ा हुआ रहता है। तो किसके अराउंड जो है हमें स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा, यहाँ से आप समझ सकते हैं कि लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अराउंड जो है हमें ये प्रोवाइड करता है स्टेबिलिटी। और जो स्टेबिलिटी होती है कौन सी स्टेबिलिटी होती है, रोलिंग स्टेबिलिटी होती है, क्योंकि विंग है तो विंग का काम वही होता है कि रोलिंग स्टेबिलिटी को प्रोवाइड करना। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि LATERALSTABILITY जो है किन किन फैक्टर पर डिपेंड करता है। ये बेसिकली चार फैक्टर पर डिपेंड करता है करता है, जिसमें से एक है dihedral, sweep back, keel effect and weight distribution. अब इन चारों के बारे में आपको हम बताने वाले हैं। डायहेड्रल क्या होता है? डायहेड्रल होता है जो एयरक्राफ्ट का विंग होता है फ्यूजलाज से देखिए कुछ ऊपर साइड उठा हुआ होता है, तो वो जितने एंगल पर ऊपर उठा रहता है वही ही होता है डायहेड्रल एंगल। और जितना आप देख सकते हैं दोनों साइड वी का कुछ आकार बनाता है, तो वही जो वी का शेप बनाता है उसी को कहते हैं हम डायहेड्रल। और डायहेड्रल एंगल जो होता है दोस्तों वो ईच विंग, मतलब कि दोनों साइड के विंग से एक पैरेलल लाइन अगर आप ले लें और ऊपर देखिए कितने एंगल पर ऊपर उठा हुआ है, तो वहीं से ही एंगल मेजर किया जाता है डायहेड्रल एंगल के विंग का। लाइक एक पैरेलल लाइन से लेटरल एक्सिस में विंग कितने ऊपर उठा हुआ है, तो वही होता है डायहेड्रल डायहेड्रल एंगल। जैसे कि अब यहाँ पर हम आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं कि डायहेड्रल किस प्रकार से एयरक्राफ्ट को जो है अच्छी खासी तरीके से LATERALSTABILITY प्रोवाइड करेगा। मान लीजिए एयरक्राफ्ट हमारा फ्लाई कर रहा है और वहाँ पर गस्ट आता है, अच्छा खासा गस्ट आया, उसके कारण हमारा प्लेन अनबैलेंस हो गया, प्लेन अब डाउन गिर रहा है, एक साइड जो है डाउन गिर रहा है और दूसरी साइड अप है विंग। तो जिस साइड जो है एयरक्राफ्ट का विंग डाउन होगा तो उस साइड जो है ज़्यादा वेलोसिटी से एयर फोर्स करेगी। लाइक आप जब अपना हाथ जो नीचे की तरफ तेज़ी से ले जाते हैं तो आप खुद ही देख सकते हैं कि आपके डाउन साइड हाथ पर कुछ हवा लगेगी। लेकिन अगर वहीं पर अगर आप हाथ ऊपर की तरफ अपना तेज़ी के साथ ले जाएंगे तो डाउन साइड वाले एरिया पर हवा नहीं लगेगी और ऊपर साइड वाले एरिया पर हवा जो है तेज़ी के साथ स्ट्राइक करेगी। तो यहाँ से ये है कि जो डाउन साइड का विंग है लाइक जो विंग है, जो उसका लोअर पोर्शन है वो जो है कुछ एंगल पर है, तो जब उसको तेज़ी के साथ हवा जो है स्ट्राइक करेगी तो वहाँ से दोस्तों लिफ्ट प्रोवाइड होगी, क्योंकि लिफ्ट का फार्मूला होता है half rho V square S C L. तो वेलोसिटी अब तेज़ी के साथ नीचे साइड वाले एरिया को स्ट्राइक करती है, जब एयरक्राफ्ट हमारा अनबैलेंस होता है तो उस साइड, जिस साइड से एयरक्राफ्ट जो है लाइक साइड स्लिप वाली जहाँ संभावना रहती है, मतलब गिरने की, अपने एक्सिस से बाहर जाने की, उसको क्या करेगा तो तेज़ी के साथ लिफ्ट प्रोवाइड करेगा। लाइक डाउन साइड एयरक्राफ्ट हमारा गिर रहा, मान लीजिए राइट साइड का विंग है वो नीचे गिर रहा है तेज़ी के साथ, तो राइट साइड पर जो है वेलोसिटी तेज़ी के साथ स्ट्राइक करती है, तेज़ी के साथ जो है राइट साइड पर, तो हमें अच्छा खासा लिफ्ट प्रोड्यूस होता है और प्लेन हमारा ऐसी कंडीशन में जो है पूरी बैलेंस की कंडीशन में आ जाता है, क्योंकि लिफ्ट का फार्मूला हमें पता है, वहाँ से जो है जैसे वेलोसिटी जिस साइड पर ये ज़्यादा होने लगी वहाँ का लिफ्ट हमें प्रोड्यूस हो जाता है, उस साइड पर कुछ ज़्यादा ही लिफ्ट बनने शुरू हो जाता है। तो दोस्तों ये सारी कहानी रही एक डायहेड्रल के पीछे की, डायहेड्रल किस प्रकार से जो है लिफ्ट प्रोवाइड कर सकता है और प्लेन को जो है LATERALstability भी प्रोवाइड कर देता है। डायहेड्रल यहाँ पर किस प्रकार से है तो आपको समझ में आएगा। अब हम बात कर लेते हैं स्वीप बैक। तो पहले समझिए कि आखिर स्वीप बैक होता क्या है। स्वीप बैक होता है दोस्तों, फ्यूजलाज से आप एक परपेंडिकुलर एंगल ले लें, फिर उसके बाद जो विंग का लीडिंग एज वाला एरिया होता है, देखिए कितना पीछे तक मुड़ा हुआ है, कितना पीछे तक गया है, कितने एंगल तक गया है विंग का जो लीडिंग एज एरिया होता है, तो वही होता है हमारा स्वीप बैक। स्वीप बैक भी सेम जो है यहाँ पर डायहेड्रल की तरह ही स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। लाइक जब भी गस्ट हवा आती है, फिर कोई गस्ट आता है, जब एयरक्राफ्ट अनबैलेंस करता है, एयरक्राफ्ट जैसे ही डाउन गिरने की कोशिश करता है तो उसी प्रकार से लाइक जो विंग डाउन जाता है तो मैंने बताया कि उस पर जो है एयर जो है तेजी के साथ स्ट्राइक करेगा उसके लोअर एरिया पर, तो जैसे ही एयर तेजी के साथ स्ट्राइक करता है उसको लिफ्ट अच्छी खासी वहाँ पर प्रोड्यूस हो जाती है, क्योंकि half rho V square S C L से वेलोसिटी ज़्यादा होगी वहाँ पर, तो लिफ्ट अच्छी खासी प्रोड्यूस होगी उस टाइम और एयरक्राफ्ट हमारा बैलेंस कंडीशन में आ जाता है। तो स्वीप बैक की कुछ इस प्रकार से डायहेड्रल वाली ही कहानी है यहाँ पर। और इन keel effect and weight distribution का क्या रोल होता है दोस्तों, तो लाइक आप पेंडुलम देखें, पेंडुलम का क्या काम होता है, वो जो है आ, कहीं से भी छोड़ा जाए तो वो जाकर के एक अपने निश्चित पोजीशन पर ही जाकर के रुकता है। ठीक इसी प्रकार से एयरक्राफ्ट का जो फ्यूजलाज होता है उसके साथ जो दो विंग होते हैं, तो विंग भी एज ए पेंडुलम की तरह ही है, है लाइक फ्यूजलाज उसका जो है सेंटर एरिया है। तो जब एयरक्राफ्ट के फ्यूजलाज को कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बनाया जाता है कि उसका जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन होता है कुछ इस प्रकार से वो बनाया जाता है कि वो अपने आप ही अनबैलेंस हो, हो तो उसके बाद भी एज ए पेंडुलम इफेक्ट जो है अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर आ जाए, थोड़ा बहुत गस्ट लगे या फिर हवा लगे या फिर थो, थोड़ा बहुत टर्बुलेंस उसको इफेक्ट ना कर पाए, इसलिए उसको थोड़ा पेंडुलम इफेक्ट भी इसको बोलते हैं कि अपने आप ही अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर आ जाता है। तो दोस्तों यही सारी चीज़ें थी जो कि मैंने का छोटे में आपको बताने की कोशिश किया कि LATERALstability आप समझ जाएं कि क्या होता है और क्या कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, आप आपको समझ गए होंगे अब। और वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा, इन्फॉर्मेटिव रहा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, सपोर्ट करना। Thank you friends for watching my video.